Delhi में मौसम पल पल करवट ले रहा है। बात करें आज यानी सोमवार की तो मौसम केंद्र के मुताबिक आज सोमवार को दिल्ली का अधिकतम तापमान 35 से 36 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। यानी आज दिन में ज़्यादा गर्मी बाकी दिनों के मुकाबले होने वाली है, जबकि न्यूनतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस रहने वाला है। यही नहीं, आपको बता दें कि मौसम केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक Mohammad Danish के मुताबिक दिल्ली के मौसम में इन दिनों काफ़ी तेज़ी से उतार चढ़ाव हो रहा है। दिन के वक्त हल्का कोहरा, हल्की धुंध है, हल्की ठंडी हवाएँ चल रही हैं। रात में लोगों को सर्दी का एहसास हो रहा है और साथ में ही रात का न्यूनतम तापमान भी तेज़ी से गिर रहा है। बात करें इस पूरे सप्ताह दिल्ली का मौसम कैसा रहेगा, इस पर जब local18 ने Mohammad Danish से बात की और केंद्रीय मौसम विभाग से बात की तो पता चला कि इस पूरा सप्ताह दिल्ली का अधिकतम तापमान 34 से 35 डिग्री सेल्सियस बरकरार रहेगा। यह 27 अक्टूबर तक मौसम इसी तरह बना रहेगा, जबकि न्यूनतम तापमान लगभग 17 से 18 डिग्री सेल्सियस तक जाने का पूर्वानुमान है। यानी दिल्ली वासियों को अभी भी गर्मी से किसी भी तरह की राहत मिलती हुई नज़र नहीं आ रही है। मौसम विभाग का मानना है कि अक्टूबर भी शायद इसी तरह 34 से 35 डिग्री सेल्सियस के बीच अधिकतम तापमान के साथ ही विदा हो जाएगा। अब सवाल ये उठता है कि आखिर दिल्ली में ठंडी कब तक दस्तक देगी, यानी सर्दी, घना कोहरा, शीत लहर जैसे हालात कब बनेंगे? तो इसको लेकर मौसम विभाग अभी भी काफी मॉनिटरिंग कर रहा है और इस मामले पर अभी भी कुछ भी बोलने से मौसम वैज्ञानिक और मौसम विभाग बच रहे हैं। उनका कहना है कि अक्टूबर का महीना जितना गर्म इस बार रहा है, उतना गर्म बाकी सालों के मुकाबले नहीं रहा है, इसीलिए अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। लेकिन हाँ, रात के वक्त दिल्ली में सर्दी दस्तक दे चुकी है, ठंडी का एहसास रात में लोगों को होने लगा है। आखिर दिन में घना कोहरा और अच्छी सर्दी लोगों को कब देखने के लिए मिलेगी, इस पर मौसम विभाग का कहना है कि अब हमें कम से कम नवंबर तक का इंतजार करना पड़ेगा। नवंबर के बाद ही दिल्ली के मौसम को लेकर मौसम विभाग किसी भी तरह की कोई भविष्यवाणी करने के लिए तैयार होगा। फिलहाल आपको बता दें कि दिल्ली में रात में और सुबह के वक्त अच्छी सर्दी का एहसास लोगों को हो रहा है, लेकिन दोपहर बाद कड़ाके की चिलचिलाती तेज धूप निकलने की वजह से लोगों को अक्टूबर का महीना भी मई जून का महीना लग रहा है। दिल्ली से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, local18.